एक प्रोफेशनल वीडियो एडिट करके यूट्यूब पे वाइरल जाने के लिए जब से मैंने ये चानल स्टार्ट किया है मुझे हजारों कॉमेंट्स और मेसेज़े आचुके हैं और पीपल से कि उन्हें बिलीव नहीं होता कि मैं वीडियोस मोबाइल पे एडिट करता हूँ बट इट इस टूव आपको अपने चानल नेम का ऐसा मोशन बाग्राउंड कैसे क्रेट करें ऐसे कस्टम करेक्टर्स बना कर उन्हें एनिमेट कैसे करें किसी भी आर्टिकल या स्क्रीन शॉट में वर्ट के कलर को चेंज कैसे करें नंबर काउंटिंग वाला ये कूल अनिमेशन कैसे बनाएं वीडियो में ऐसे कूल प्रोग्रिस बार्स कैसे लगाएं और भी बहुत कुछ सीखेंगे इस एक वीडियो में आप इन टेखनीक्स को किसी भी एडिटिंग अप में अप्लाई कर सकते हो जैसे इन शॉट, कैपकट, काइन मास्टर, वी एन लेकिन एक्स्प्लनेशन के लिए मैं यूज करूँगा मेरा गोटू वीडियो एडिटर दाट इस इन शॉट आप मेरे वीडियो में जो भी अनिमेशन देखते हो जैसे किसी एलिमेंट का स्क्रीन के अंदर आना, बाहर जाना, किसी टेक्स्ट का साइज बड़ा, या छोटा होना, या ग्राजूली स्क्रीन से फेड आउट हो जाना अगर आप की फ्रेम्स को अच्छे सी यूज करना सीख जाते हो, then your editing will become 10 times better than people who don't use it So, let's learn about it So, what is की फ्रेम्स? बेसिकली एक टूल है, जिसके हल्प से आप वीडियो में किसी भी चीज के starting point और end point को define कर सकते हो और उन दोनों points के बीच animation create कर सकते हो For example, अभी यहाँ पर एक PIP import कर लेते हैं, explanation के लिए और यहाँ पर आप देख सकते हो, एक inverted triangle वाला option है इसी के help से हम की फ्रेम्स को add और remove करेंगे तो अभी मैं यहाँ पर पहला की फ्रेम्स कर देता हूँ, like this यह होगी इसका starting point फिर timeline में कुछ seconds आगे बढ़ जाओंगा और यहाँ पर दूसरा की फ्रेम्स करके इस PIP को zoom कर दूँगा यह हो जाएगा इसका ending point and now if I play the video from the very beginning you can see हमारे PIP में एक zoom in effect create हो गया है ओके अब एक और PIP इंपोर्ट कर लेते हैं let's take this one इसे मैं screen के left side प्लेस कर दूँगा और यहाँ पर add कर दूँगा इसका पहला की फ्रेम्स यह हो जाएगा इसका starting point फिर timeline में कुछ seconds आगे बढ़ जाऊँगा and यहाँ पर add करूँगा दूसरा की फ्रेम और इस PIP को उठा के screen के right side place कर दूँगा यह हो जाएगा इसका ending point and now if I play this you can see हमारे PIP में एक left to right animation create हो चुका है so अभी तक हमने दो ही properties को manipulate किया that is size and position but of course जो दूसरी properties हैं उनके साथ भी हम खेल सकते हैं for example opacity so अभी you can see मैं second keyframe में हूँ यहाँ पर मैं इसकी opacity को zero कर दूँगा and of course first फ़ले keyframe में इसकी opacity 100 है so अब starting point और end point के बीच एक new fade out animation create हो चुका है so I think आपको समझ आ रहा होगा कि keyframes का use कैसे करते हैं आगे जब हम और भी advanced techniques देखेंगे तो you will know कि यह कितना powerful tool है and of course not only PIP but text, sticker या फिर जो main footage है उसमें भी आप keyframes का use कर सकते हो for example यहाँ पर एक stock video import कर लेते हैं let's take this one and अभी आप देख सकते हो इसमें कुछ खास movement नहीं है तो मैं इस video के बिल्कुल starting में आ जाओंगा and पहला keyframe यहाँ पर add करते हैं this is the starting point फिर timeline में 5 seconds आगे बढ़ जाते हैं and दूसरा keyframe यहाँ पर add करके video को zoom in कर दूँगा यह हो गया इसका ending point and now if I play this you can see video में एक zoom in effect create हो चुक है let's talk about keyframe E's presets अगर मैं भी screen पर एक PIP add करू and इस में एक simple सा left to right animation create करू using keyframes तो आप देख सते हो कि यह बहुत ही constant speed के साथ move कर रहा है because of which it looks a little boring तो इसे interesting बनाने के लिए हम use करेंगे keyframe E's का इसके लिए दो keyframes के बीच में जाओ फिर यहाँ पर swipe करोगे तो you'll see there's a feature called Ease इस पर click करो here you'll find 9 built-in presets जिसके help से आप keyframe animation के movement को manipulate कर सकते हो and इस में smoothness add कर सकते हो like currently यहाँ पर default preset selected है तो आप देख सकते हो कि यह PIP की movement बहुत simple and boring है वहीं अगर मैं fourth preset select कर दूँ तो you can see it looks so much better of course जो बाकी presets है वो भी बहुत useful है and I use them in my videos so आपको खुद से देखना होगा कि एक particular animation के लिए कौन सा preset best रहेगा so क्यूंकि हमने keyframes करना सीख लिया है now it's time कि हम उसके help से और भी fun चीज़े create करें अब देखते हैं कि कैसे आप अपने videos में ऐसे cool progress bars add कर सकते हो this is fully customizable मतलब आप इस बार का color and head design अपने पसंद से choose कर सकते हो let's see how all right so सबसे पहले एक video import करेंगे जिसमें progress bar add करना है फिर हम text पर जाएंगे and बहुत सारे spaces type करना है ऐसा क्यू करना है या बाद में समझ जाओगे उसके बाद color wheel वाले option पर click करो label पर जाओ फिर जिस भी color का progress bar चाहिए उससे select कर लेंगे for example I'll select red आप कोई भी color select कर सकते हो और if you want आप ingredients में से भी कोई choose कर सकते हो like this फिर इसे check करके resize कर दूँगा screen पर ताकि ये full screen में fit हो जाए अब of course एक progress bar वीडियो के start से end तक रहता है फिर हम इस text element को screen के bottom में place कर देंगे so it looks like a progress bar so अब हमारा progress bar बनके ready है इसमें सिर्फ animation आड़ करना बाकि है तो animation के लिए clip के सबसे end में चले जाओ और एक keyframe यहाँ पर आड़ कर दो ये हो जाएगा इसका ending point फिर clip के बिलकुल start में आजाओ और एक keyframe यहाँ पर आड़ कर दो ये इसका starting point है तो हम इस progress bar को ठाकर screen के बिलकुल start में ले आएंगे like this now if I play this you can see हमारा progress bar animation ready है अब एक step आगे जाने के लिए हम इसमें एक head add करेंगे वो कोई emoji हो सकता है कोई sticker हो सकता है या फिर आपके channel का logo भी हो सकता है as per your wish तो इसके लिए clip के बिलकुल start में आजाओ and sticker वाले option पर click करके यहाँ से आप अपने gallery का कोई भी sticker import कर सकते हो to use as the head of the progress bar so अभी मैं in short का एक built-in sticker यूस करने वाला हूँ which is this one इसके size को छोटा कर देंगे and then we'll place it next to the progress bar make sure कि इसको भी आप clip के end तक extend कर दो like this and now I'm sure कि आप समझ गए होगे कि आगे क्या करना है पहला keyframe यहाँ पर add कर दो फिर clip के बिल्कुल end में चले जाओ and यहाँ पर add कर देंगे दूसरा keyframe फिर इस sticker को उठा के बिल्कुल end में place कर देते है और यह हो जाएगा इसका ending point and now if I play the video you can see हमने एक बहुत ही cool progress bar animation create कर लिया है next up I want to teach you कि किसी भी article या screenshot में words को ऐसे highlight कैसे करें normally जैसे लोग text को highlight करते है उसके comparison में यह नया तरीका बहुत ही professional लगता है so yeah let's learn this इस effect के लिए सबसे पहले हम बनाएंगे एक highlight strip जिसका use हम बार बार अपने वीडियोस में कर सके तो in short के photo editor पे click करो new project पर जाओ और एक blank file import कर लो then click on canvas and select no frame उसके बाद click on background और जिस भी color से आप text को highlight करना चाते हो उसे select कर लो for example I'll go for red and मैं इसे check कर दूँगा इसके बाद हम crop वाले option पर जाएंगे and इसे नीचे से crop कर देंगे ताकि हमें एक लंबी horizontal strip मिल जाए and then इसे safe कर दो इसके बाद in short के video editor में आजाओ new project पर click करो और जो भी article या screenshot है उसे import कर लो अब let's say हमें screenshot में mobile video editing इन तीन words को highlight करना है तो timeline पर उस point पर आजाएंगे जहां से मैं highlight effect create करना चाहता हूं then I'll click on PIP and जो highlight strip हमने create किया है उसे import कर लेंगे फिर इसके size को भी adjust कर देते है and then I'll place it on these three words mobile video editing अब आप देख सकते हो कि इस highlight strip ने बहुत ही अच्छे से इन तीनो words को cover कर लिया है तो मैं इस layer पर click करूंगा and यहां पर देखो एक option है blend इस पर click करो यहां पर आप देख सकते हो बहुत सारे blend modes है तो अगर आपके screenshot में background black है then in that case you will select darken and you can see यह तीनों ही words बहुत ही अच्छे से highlight हो चुक है you can even select कि इसकी opacity कितनी होनी चाहिए तो मैं इसे अभी के लिए full रखूंगा वहीं अगर आपका background white होता तो फिर यह वारा blend mode काम नहीं करता in that case आपको select करना होता lighten या fair screen and you can see text बहुत ही अच्छे से highlight हो चुक है यह number counting effect बहुत ही cool लगता है देखने में and it is really helpful to tell a story with numbers like if it's a subscriber या follow account animation के लिए यूज कर सकते हो you can use it to show someone's net worth or depict a course of time इस animation को बनाने के लिए मैं सबसे पहले in shot में एक blank file इंपोर्ट कर लूँगा और इसके duration को 60 seconds कर देते है अब लेट से मुझे decoding vt के लिए subscriber count animation बनाना है तो I'll click on text and मैं अपने channel का name टाइप कर दूँगा फिर इससे resize कर देते है और इससे clip के end तक extend कर देंगे so text पर जाओ and जिस भी number से आप चाहते हो कि animation शुरू हो उससे type कर दूँ so I'll write one and इसके size को बढ़ा देते है फिर इससे भी clip के end तक extend कर देंगे अब जो आगी का process है it is a bit long but trust me it will be worth it so अभी देख रहे हम timeline के बिलकुल start में है यानी 0 seconds पर तो अब मैं इस text element पर click करूँगा और timeline में 0.1 seconds आगे बढ़ जाऊँगा like this and यहाँ पर इस text element को हम split कर देंगे फिर जो right side का हिस्सा बज़ गया है so वापस से timeline के बिलकुल start में जाओ इस पर click करो and then click on duplicate उसके बाद यहाँ जो pencil icon है उस पर click करो and इस text को edit करके अब मैं 2 कर दूँगा then again हम text को duplicate करेंगे फिर से pencil icon पर जाऊँगा and इस बार इसे edit करके 3 कर दूँगा once again duplicate edit and I'll make this 4 and फिर इसी process को हमें repeat करते जाना है so अगर मैं अभी इसे play करके दिखाऊँ तो you can see हमने one से लेके 10 तक animation create कर दिया but of course ति 10 तक animate नहीं करना है numbers को तुम आगे भी कर लेता हूँ so अभी मैंने one से लेके 100 तक numbers को type किया है एक बार इसे शुरू से play करके देखते है so yeah it definitely did take some time but you can see the final result is really cool अभी of course सिर्फ 100 तक ही animate करना था numbers को so one से लेके 100 के बीच में जितने भी numbers आता है मैंने सभी को type किया है but let's say आप और भी बड़े numbers को animate करते हो जैसे 200, 300 तक तो obviously बीच में बहुत सारे numbers को आपको skip करना पड़ेगा otherwise it will take so much time like 100 से 200 तक जाना है तो आप type कर सकते हो 100, 110, 120, 130 ताकि जादा time ना लगे so अब मैं इस last वाले text layer पर आ जाऊँगा and इसे select करके वीडियो के end तक extend कर दूँगा फिर इसे save कर देता है and let me show you कि आप इस animation को और भी cool कैसे बना सकते हो alright तो अभी मैंने यहाँ एक new file में एक motion background इंपोर्ट कर लिया है as you can see and इसके opacity को भी मैंने कम कर दिया है so मैं इसके बिल्कुल start में आ जाऊँगा PIP पर क्लिक करूँगा and जो animation हमने बनाया था उसे import कर लूँगा उसके बाद देखो यहाँ पर एक blend को option है उस पर जाओ and यहाँ पर बहुत सारे blend modes हैं तो इन में से आप कोई भी select कर सकते हो जो आपको अच्छा लगे I'll select light in and इसे मैं चेक कर दूँगा फिर मैं एक keyframe इस लेयर के बिल्कुल start में आट कर दूँगा यह हो गया इसका starting point and दूसरा वाला keyframe इस लेयर के बिल्कुल end में आट कर देंगे and video को zoom in कर देंगे and now if I play this from the very start you can see animation पहले से भी better लग रहा है so this was just an example कि animation create करने के बाद आप इसे किसी भी वीडियो में कैसे use कर सकते हो using this next technique आप screen पर आ रहा है किसी भी article, screenshot या image के एक particular हिस्से को magnify कर सकते हो तो सबसे पहले जिस भी photo या video पर ये effect add करना है उसे timeline पर import कर लो जैसा मैंने screenshot को किया है फिर timeline में वहाँ आ जाओ जहाँ पर magnification create करना है and click on sticker then click on detail and यहाँ पर देखो एक option है magnifier उस पर click करो and as you can see screen पर एक magnifier आ चुका है तो जिस भी area को magnify करना चाते हो इससे वहाँ place कर दो इसके radius को भी बढ़ा सकते है अब इसके भी दो settings है first settings से अब ये decide कर सकते हो कि screen कितना magnify होगा तो मैं अभी के लिए से 20 रख देता हूँ second है stroke width यानि कि magnifier के around जो stroke है उसकी width कितनी होनी चाहिए अभी ये visible नहीं है तो इसका color को और select कर लेता है let's take red and width को 25 कर दूँगा now you can see हमारा magnifier screen पर add हो चुका है बट ये बहुत ही app reply screen पर आ रहा है तो इसके लिए हम use करेंगे sound effect का मैं इसके start में आ जाओंगा then I'll go to music and यहाँ पर मेरे पास एक bottle को और sound effect है इससे add कर देते हैं and as you can see हमारे magnifier में एक sound effect भी add हो चुका है अब of course if you want आप इस magnifier को screen के एक area से दूसरे area में move भी करा सकते हो using keyframes like पहला keyframe मैं यहाँ पर add कर देता हूं यह हो गया इसका starting point and दूसरा वाला इसके जिस्ट पगल में and इस magnifier को ठाके मैं किसी और वोड पे ले आता हूं and now if I play this you can see we have added a very nice animation to it so अपने बहुत से यूट्यूबर्स के वीडियो में ऐसे custom characters देखे होंगे and you must be thinking की इसे कैसे बनाते हैं well ऐसा character अपने लोगों के साथ बनाना और उसे animate करना बहुत easy है and it hardly takes 5 minutes अभी है character animation trend में भी है so I thought इसे सिखाना बनता है so let's learn this इस animation को बनाने के लिए सबसे पहले आपको इस टाइप के stock images की जरूरत पढ़ेगी इन्हें आप pixels, pixabay और freepick जैसे website से download कर सकते हो but I know it's a bit difficult to find images जिनमें सभी characters ने same outfit पहना हो like यहाँ पर देख सकते हो सभी characters ने white shirt, black suit और एक black bow पहना है so ऐसे consistent images find करना थोड़ा सा difficult है तो अगर आपको यह 4 images चाहिए तो description में मैं एक link दे दूँगा जहांसे आप इन्हें download कर सकते हो and they are completely free now let's start editing सबसे पहले इन short के photo editor में आ जाएंगे and explanation के लिए इन 4 हो में से कोई भी एक image import कर लेते हैं let's take this one फिर उसके बाद यहां पर देखो cut out का option है इस पर click करो इससे इसका background completely remove हो जाएगा इससे थोड़ा resize कर देते हैं then you have to click on PIP and आपके channel का जो भी logo है उसे import कर लो then click on mask and select circular mask if you want इसमें कोई outline भी लगा सकते हो like this and then I'll check this फिर हमारे logo को resize कर देंगे थोड़ा and इसके head पर place कर देंगे and there we go हमारा पहला character ready है so इसे save कर देंगे अब यही same process आपको बाकी characters के लिए भी repeat करना है character को import करो cut out से उसका background remove करो and अपना logo import करके उसके head पर place कर दो so क्यूंकि हमने सभी characters को बना लिया है अब देखते हैं कि इन्हे animate कैसे करे तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक video background import कर दूँगा like this and इसके start में हम अपने character को add करेंगे so let's take this one फिर इसे resize कर देते हैं तो first animation के लिए मैं एक keyframe मिलकुल इसके start में add कर दूँगा यह हो गया इसका starting point and दूसरा वाला keyframe just इसके bugle में add कर देंगे यह है इसका end point फिर मैं first वाले keyframe पर आऊंगा and इस character को उठा के screen के नीचे बेज दूँगा like this and as you can see हमारे character में एक entrance animation create हो चुका है of course अगर इसे और smooth बनाना है तो आप keyframe ease feature का use कर सकते हो so यहाँ पर जितने भी presets हैं इन में से कोई select कर सकते हो I'll select the second one and I'll check this looks good second animation के लिए यहाँ पर एक zoom in effect add करते हैं तो एक keyframe यहाँ पर add कर दूँगा and दूसरा वाला just इसके bugle में add कर देंगे and इस point पर BIP को zoom in कर देंगे like this यह हो गया इसका ending point once again animation तो create हो चुका है zoom in वाला बस इन दोनों के बीच एक keyframe ease preset उस कर लेता है let's take this one और अब शुरू से देखते हैं कि animation कैसा लग रहा है so yeah it's looking great तीसरे animation के लिए मैं चाहता हूँ कि यह character screen के center से right side में move हो जाए इसके लिए मैं एक keyframe यहाँ पर add कर दूँगा फिर इसके just bugle में add कर देंगे दूसरा वाला keyframe और इस character को उठाके right side place कर देंगे यह हो गया इसका ending point once again ease feature का use करेंगे इसमें smoothness add करने के लिए and you can see our animation is looking awesome एक final animation add करते हैं जिसमें यह character change हो जाएगा so I want कि यह वाला character screen के नीचे चला जाए और जो दूसरा एक और character हमने बनाये था जो screen के left side point कर रहा है वो आजाए screen पर तो उसके लिए मैं यहाँ पर एक keyframe add करूँगा और थोड़ा सा आगे बढ़के next keyframe को add कर दूँगा फिर इस character को हम screen के नीचे बेज देंगे like this फिर इसमें थोड़ा smoothness add कर देंगे अब you can see यह character screen के नीचे तो जा रहा है अब इसी point पर हमें दूसरे character को भी introduce करना है तो मैं फिर से PIP पर जाऊंगा और यह वाला character import कर लूँगा screen पर इसके size को बड़ा कर देते है like this and say right side ले आते है एक बाद देख लेते हैं कि इसका overall size first वाले से match कर रहा है कि नहीं so या same ही है तो इस नए वाले character के बिल्कुल start में आ जाएंगे by double clicking on it एक keyframe यहाँ पर add करते हैं यह हो गया इसका starting point और दूसरा वाला justice के बगल में फिर first वाले keyframe पर दुबारा से आके इसे हम screen के नीचे बेज़ देंगे and इसमें smoothness एट कर देते है अब इससे एक बार play करके देख लेते है so यार animation is looking good बस इसे थोड़ा सब पीछे करना है अब play करते है looks great एक बार पूरे animation को शुरू से देख लेते है so although अब हमारा character animation बनके ready है but इसमें final touch add करने के लिए आप एक काम कर सकते हो कि जितने भी बार character हमारा screen पर move कर रहे उस point पर आप एक sound effect add करो so पहला movement यहाँ पर हुआ है यहाँ पर मैं एक sound effect add कर दूँगा इसका नाम है वूश sound effect इसका link में description में दे दूँगा इसे trim कर देते है फिर दूसरा वाला movement हुआ है इस point पर बंच्वेस्च पर्चुट बडूसरा पर्चुट नेक्स्ट पर्लूसरा हुआ है यह जाया करेक्टर्स करें यहाँ पर आपट सेंटर कर्चुट ने पर इसे अट साथ आपक पर एक डाल देंगा वूश पूच्वश फिर फूर्थ मूवमेंट यहां पर है राइट यहां परेट लोगेंट नि जात वाहर नाउ आनिमेशन इस परेटेश कुछड़ियों के लिए कने परेट खरैंट के अन कुछड़ियों के पीछे च्छे के एड़ सकती है इस एफेक्ट को क्रेट कर ने के लिए इन शुर्ट के फौको फोट अडिट अन् new project and select a blank file then go to canvas and select 16 is to 9 फिर यहां पर देखो एक cutout option है इस पर click करो और यूद सी कि यह पूरा file transparent हो जाएगा इसके बाद click on text और जो भी text आप अपने वीडियो में add करना चाहते हो इसे यहां पर type कर दो फिर इसे resize कर देंगे and then I will save it इसके बाद in short के video editor में आ जाओ and new project पर click करके जिस भी video में आप ये effect add करना चाहते हो उसे import कर लो so I'll take this one for example इसे full screen में अजिस्ट कर देते हैं इसके बाद हम PIP पर click करेंगे और अभी अभी हमने जो text file create किया है उसे मैं import कर लूँगा फिर इससे कर देते हैं and I'll place it here फिर इस लेर को मैं clip के end तक extend कर दूँगा इसके बाद दुबारा से PIP पर click करेंगे and उस same video को import कर लेंगे जिससे हमने main footage के लिए यूज किया फिर इससे भी मैं adjust कर दूँगा full screen में and now all you have to do is select this layer and go to cut out and as you can see हमने जो PIP import किया था उसमें background का सब कुछ रिमूव हो गया सिर्फ इस woman का cut out बागी रह गया screen पर and of course transparent text वाला layer इसके नीचे था जिसके वरे से effect बहुत यच्छे से create हो गया सो ऐसे normal motion background तो हम सभी यूज करते हैं बट जरा इसे देखो लुक्स कूल राइट ऐसा motion background आप अपने channel name के लिए भी बना सकते हो in just a few minutes and अपने हर video में use कर सकते हो let's see how इससे बनाने के लिए मैंने सबसे पहले एक blank file import कर लिया है और इसके duration को मैं 60 seconds कर दूँगा because मैं एक minute का motion background create करना चाहता हूँ जिससे बार बार अपने videos में use कर सके फिर go to text and just be word का animation हमें create करना है उसे 3-4 बार type करेंगे example के लिए I'll write decoding yt and separate करने के लिए मैं use करूंगा इस bullet symbol का then I'll again write decoding yt bullet decoding yt one last time bullet and space तो इस same format में आपको भी अपनो text enter करना है इसके बाद इस color wheel वाले option पर जाओ and opacity को 25 कर दूँ फिर यहाँ पर जो fourth option है उस पर click करो and text bending को 100 कर दो then I'll check this फिर इस text को resize करके full screen में fit कर देता है अब जो आगे के steps हैं वो शायद थोड़े complicated लगे so just follow me सबसे पहले में this text layer को video के end तक extend कर दूँगा और इसके starting में एक keyframe add कर दूँगा यह हो गया तो you can see कि text में एक बहुत ही अच्छा सा rotation effect add हो चुका है बस एक important चीज़ चेक कर लेना कि first keyframe में जो text का size है last keyframe में भी exact same size होनी चाहिए like अभी अगर देखें तो first keyframe में text का size है 28 तो last वाले में भी 28 होना चाहिए you can see हाँ पर 26 है तो हम इसे increase करके 28 कर देंगे now it's perfect अब आगी का process simple है इस text layer को हम copy करेंगे and इसे resize करके छोटा कर देता है like this फिर edit पर जाके देख लेता हूँ कि इसका size कितना है as you can see इसका size अभी 18 है तो last वाले keyframe में भी में जाकर इसका size 18 कर दूँगा फिर से same चीज़ करेंगे इस text layer को copy करो and इसे resize करके छोटा कर दो then go to edit and इसका size देख लो कितना है यहां पर it's 10 तो last वाले keyframe में भी इसका size 10 कर देंगे and then we'll repeat the same process जब तक screen पूरा भर नहीं जाता and there we go हमारा motion background बन के ready है so यह थे कुछ new video editing techniques that I wanted to share with you all comment करके बताओ कि आपका फेवरेट इन में से कौन है या फिर which technique did you find really useful also यह tutorial मेरे mobile video editing paylist का तीसरा वीडियो है so if you haven't checked part 1 and 2 then screen पर जो paylist है उसे देख सबते हो and yeah मैं आपसे महीं मिलूँगा बाइ